दमा Allergy में Holistic और integrated Approach हम अगर बात करेंगे तो जो कोई डस्ट पार्टिकल्स, परागकण, पोलन्स, एनिमल डैंडर्स, कुत्ते बिल्ली के बाल जो होते हैं, उसी तरह से जो कबूतर के पंख ड्रॉपिंग्स है, फिर फंगस होते हैं, मोल्ड्स बोलते हैं, तो किचन के फूड पार्टिकल्स कॉर्नर्स में जो बैठते हैं, कार के डीप पॉकेट से लेके स्कूल के बाथरूम में, ऑफिस बाथरूम्स में, या कहीं पे भी अगर कोई डैम्प वॉल होती है, गीली जो वॉल होती है, उस पर जो फंगस होते हैं, तो ये हमें दिखते नहीं है। हमारे घर में अगर कभी धूप आती है तो वो धूप में छोटे छोटे जो पार्टिकल्स दिखते हैं, तो ये काफ़ी इवन पोलन्स हो रहे तो काफ़ी किलोमीटर्स उड़ के आते हैं। ये नाक में जो जाते हैं तो नॉस्ट्रिल्स को सेंसिटिव करते हुए जो हाइपर सेंसिटिविटी एक लेवल पे बढ़ जाती है, इन्फ्लेमेशन बढ़ जाता है, फिर पेशेंट ट्रिगर होना चालू होता है। फिर जो स्ट्रॉन्ग स्मेल्स, डिओड्रेंट, परफ्यूम्स, धुआं, जीवन फ्राई करते वक्त, खाना बनाते वक्त जो, फिर कोई पैसिव स्मोकिंग होने दो, या बारिश के बाद जो वातावरण में बदल होते हैं, तो ये सब ट्रिगर और इरिटेंट होते हैं। तो प्राइमरी जो ये पोलन्स और जो है इनको ढूंढ के उसको डिसेंसिटाइज या Allergy वैक्सीन्स भी कर सकते हैं। फिर ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस और ये भी बहुत फ़ायदा देती है। कभी भी नाक को हमेशा बाहर ऐसा नहीं करना चाहिए। जलनेति या नेज़ल वॉश भी काफ़ी अच्छा काम करता है। स्किन बैरियर भी इम्प्रूव करना इंपॉर्टेंट है। गट इन्फ्लेमेशन को भी कंट्रोल करना चाहिए। तो खाने में हेल्दी फूड्स बहुत ज़रूरी है और स्ट्रेस लेवल भी कम करना चाहिए। और जैसे वेदर के हिसाब से अच्छे क्वालिटी के मास्क यूज़ करना है, इससे भी काफ़ी फ़ायदा होता है। घर में झाड़ू में पोछा जो है, वैक्यूम क्लीनर्स या इलेक्ट्रिक झाड़ू, ये डस्ट को उड़ाते नहीं है, तो या आप वेट मॉपिंग या गीला पोछा मार सकते हैं। कार के डीप पॉकेट्स में plasma clustering technology, air purifiers या कार एसी में पोलन फिल्टर बिठा सकते हैं। तो ऐसे समझ के अगर हर तरीके से अगर हम अच्छी तरह से मैनेज करेंगे। और मिसकंसेप्शन ये है कि काफ़ी लोग अभी भी इसको लोअर इम्यूनिटी बोलते हैं। It's not lower immunity, it is a hyper sensitivity. ये जो एलर्जेंस है इनका जो सेंसिटाइजेशन होते हुए एक लेवल पे हाइपर सेंसिटिव होती है। तो इसलिए प्रिकॉशन लेना मतलब हम कमज़ोर बनाना या इम्यूनिटी कम करना बिल्कुल ही नहीं है।